आज की वीडियो में बात करने वाले हैं Facebook audience के बारे में जो बहुत सदा important वीडियो है अगर आप Facebook ad run करना चाहते हो या उसमें export बना चाहते हो या दूसरों को service देना चाहते हो तो इस वीडियो को ध्यान से देखना बहुत सदा important होने वाला है और आज के बाद जो parts आने वाले ह यह हमारा दसवा part है इसके बाद और भी बहुत सारे part आने वाले हैं लेकिन आज के बाद जो part आएंगे वह बहुत सदा important होने वाले है अगर आप Facebook ads जो है बहुत अच्छा सीखना चाहते हो तो let's go so my name is T and you are watching as usual online money अगर चनल को subscribe नहीं किया make sure channel को subscribe के bell का अगर जरूर प्रेस करो because यहाँ पर मिलता है आपको infotainment मतलब बहुत जादा education about digital marketing business and online business okay और अगर आपने इस वीडियो को like नहीं किया तो make sure कि आप like का बटन दमाए जो ऐसा thumbs up का बटन तिकना है उसको blue कर दो because आपक एक blue tick मुझे बहुत जादा motivate करता है आप लोगों के लिए daily video बनाने के लिए तो make sure यह दो काम आप जरूर करें बिल्कुल free of cost तो आज हम लोगों बात करने वाले facebook audience के बारे में कितने type की facebook audience होती है तो ऐसा कुछ मैंने आप लोगों के लिए तयार किया है facebook audience तो facebook audience जो चीज यह आप यहां पढ़ पा रहे हूं seed audience तो अब seed audience बनती कैसे है ओके जैसे कि मैं एक ad अभी start करने वाला हूँ चलाने वाला हूँ run करने वाला हूँ चाहे अपने लिए चाहे किसी और के लिए तो वो जो ad मैं run करूँगा वो मैं demographic के base पे interest के base पे ध्यान से सुनना demographic के base पे interest क और product के base पे product याने आप जिस चीज के लिए भी ad चला रहे हो चाहे वो promotion के लिए brand awareness के लिए किसी product के लिए conversion के जो भी वो जो भी ad चला रहे हो उसको मैं यह product बोला हूँ ओके याद रखना हूँ तो इन तीनों के base पे जो ad आप सुरू सुरू में run करते हो उसको बोलते है seed audience ठीक है क्या बोलते है seed audience ध्यान से सुनना नहीं समझना फिर देखना विकाज यही वो जगह है जहांसे audience किसी के पास मतलब नहीं होती है उसको रखा नहीं जाता है इसको बनाया जाता है ठीक है build किया जाता है राइट मतलब बोलने का मतलब यह है कि जब आप कोई ad run करोगे जो शुरू में जो traffic आपके पास आएगा उसी को बोलते है seed audience बस वो किसी base पे रहता है किसी के भीहाफ पे रहता है like demographic interest and product right अब दूसरा जो है वो है custom audience, custom audience जो चीज है वो इस प्रकार की रहती है like आपने कोई ad run किया जिसमें आप seed audience जो आपके पास थी ठीक है वही बात में custom audience बनती है like जिसे आपने कोई ad run किया ठेक है अब आपने run कर दिया ad बहुत सारी लोग उसको देख रह मतलब action नरे कर रहा है, वो convert नहीं हो रहДа, click कर रहा है पतलब उसके साथ engagement कर रहे है, but convert नहीं हो रहा है मतलब आप जो करवाना उनसे चाहते हो वो नहीं कर रहे हैं लेकिन वो लोग उसको like कर रहे हैं आपके ad को देख रहे हैं उस पे click कर रहे हैं बट आपके landing page से वाफस आ जा रहे हैं ठीक है तो यह जो audience ब्यूल रहे हैं उसको बुलते हैं custom audience, custom audience create करने का वहाँ एक option रहता है आपको याद होगा मैंने part 8 में यह part 9 है मैंने part 8 में जो facebook ad का part 8 बनाया था उसमें मैं आपको सिखाया था engagement ad कैसे बनाते हैं तो उसमें मैं आपको कि वहाँ पर एक custom audience का option होता है तो जब उस पे हम लोग click कर देते हैं उसको ok कर देते हैं तो वहाँ पर एक हमारी custom audience create होते रहती है अब क्या होता है custom audience बहुत ज़्यादा मायने रखती है और बहुत ज़्यादा important रहती है वह मैं आपको बताऊंगा आगे क्यों ओके तो आप समझ गया custom audience किसको बोलते हैं वह लोग जो आपके ad को प इखने वाले audience right like आप एक ad run करना चाहते हो 20,000 affiliate marketers के साथ या 20,000 business owners के साथ local business owners के साथ तो उनका जो data है वह आपके पास पहले से है ठीक है मतलब पहले से उनका email list है तो आप क्या बोलोगे facebook को ले भाई ये मेरे पास data है और मुझको इस तरह की audience चाहिए ठीक है लोग का लाइ है एक audience का एक particular audience का जैसे कि मैंने कहा ना कि local businesses हैं आप उनको कुछ promote करना चाहते है तो और कुछ लोग ऐसे हैं जैसे कि 5000 आपके पास या 10,000 पहले से ही email list है local businesses की जो run करते हैं लोग उनकी अब आप बोलो कि ये email है मेरे पास ये ले भाई facebook और ऐसा ही एक और audience network create कर मेरे audience इसलिए look alike audience बहुत सब्सक्राइब कर देता है अब क्यों वो मैं भी बताता हूं ठीक है best result ठीक है इसका क्यों का एक ही answer है best result अब यह सीड ओडियंस मतलब जैसे कि भाई मैं आपको गुमता-फिरता मिल गया और बोलूँगा कि ये मेरा product है खरीद लो इसको तो क्या आप हाँ खरीद सकते हो लेकिन ज्यादा चांस यह है कि आप नहीं खरीद होगे लेकिन अगर मैं आपके पहचान का हूँ और थोड़ा सा आप मुनको जानते हो कि मैं यहां आपको मिला था पहले और हमारी बातचीत हो गई है और मैं बोलूँगा भाई यह चीज मैं नया लेग होगा क्योंकि वो लोग जो लोग है वो आपको पहले से जानते हैं देखते हैं समझ समझ चुके हैं राइट उसको बोलते हैं कस्टम और यह होता है बेस्ट रिजल कस्टम और यह मिलता है और वैसे ही लुक अलाइक और यह से भी बेस्ट रिजल्ट आता है विकॉस लुक लाइक से इसलिए आता है कि आपके पास एक प्रटी कुलर लोगों का डाटा है और वैसे ही आपने प्रटी कुलर लिस्ट फेस्बुक चे मांगी है अब जब ये लिस्ट को आप study कर चुके हो मतलब आपको पता है कि ये लोग कैसे है जो दूसरी आपको लिस्ट दी है कहता है तो आप इनको easy चीजें sell कर सकते हो जो आप करना चाहते हो इनसे easy करा सकते हो तो ये होता है facebook audience अब आगे आने वाले वीडियो से मैं इसमें और detail में जाओंगा अगर आपने और वीडियो नहीं देखिए तो make sure आप वीडियो को देखें पुरा सुरू से follow करें तभी आप एक beginner level से एक अच्छे level पर पहुंद पहूंगे मैं बार बार expert बोलता हूं बट हो सकता है expert गल के लिए daily लाने के लिए make sure चैनल को subscribe कर दो because आपको एक subscribe आपको बहुत सारा knowledge free of course देगा क्योंकि यह जो course है इसकी value नहीं भी तो साथ से 14,000 रुबए के बीच है लेकिन मैं आपको यहाँ free में free में free में provide कर रहा हूं make sure यह दो काम आप जरू करें like करें इस वीडियो को चैन आपको आपको बाबाय जाहिन